सब्सक्राइब कीजिए Rathore Reaction चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि आप इतिहास की कोई जानकारी मिस ना कर पाएं।
जय मां भवानी। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YOUTUBE channel Rathore Reaction में। मैं राज बना हाजिर हूं आपके सामने फिर एक वीडियो लेकर, और आज का हमारा वीडियो है ये
है प्रचंड बोल मस्तकों के झुंड, आज जंग की घड़ी की तुम गुहार दो। आन बान।
veer bhogya vasundhara के बारे में आप लोगों ने कई बार सुना होगा, क्योंकि veer bhogya vasundhara हम राजपूतों में कई बार ये शब्द यूज होता है। लेकिन क्या ये सिर्फ राजपूतों में यूज होता है या फिर इसका मतलब क्या है? क्योंकि हमने फिल्म में या कहीं और भी ये शब्द सुना होगा या हम सब हमने खुद ने यूज भी किया होगा, लेकिन कई मेरे जैसे भाई है जिन्हें ये पता नहीं है कि इसका रियल मतलब क्या है, क्योंकि वो शायद संकोच में रह जाते हैं कि यार पूछूं कैसे, क्योंकि सबको पता होगा और मैंने पूछ लिया और किसी ने ऐसा कह दिया कि भाई तुझे ये भी नहीं पता, तो हमें थोड़ा सा यूं लगता है कि हमारी बेइज्जती हो जाएगी। रियल में ऐसा कुछ नहीं है। जब हमें कुछ चीज का पता ना हो तो दिल खोल के पूछ लेना चाहिए, क्योंकि एक दिन अगर बेइज्जती हमने सहन कर ली कहीं की तो हो सकता है दूसरे दिन कहीं और हमारी बेइज्जती ना हो। इसलिए कभी भी संकोच नहीं करना चाहिए। वो चीज अगर हमें नहीं पता है तो खुले दिल से पूछ लो, क्योंकि हो सकता है एक जगह आपकी बेइज्जती हो, दूसरे दिन तो नहीं होगी। वरना बाद में काफी आप बड़े मेच्योर हो जाओ और कोई आपसे आशा रखे, आपसे ये शब्द पूछने आए और आपको मुझे पता ही नहीं है, तब बहुत बुरा लगेगा आपको। तो आज हम यही जानेंगे कि क्या मतलब है veer bhogya vasundhara शब्द का और क्यों सिर्फ इसे राजपूत ही यूज करते हैं, बाकी वाले क्यों नहीं यूज करते और क्यों उन्हें बाकी जातियों को भी ये यूज करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। veer bhogya vasundhara मतलब वीर ही इस धरती का उपभोग कर सकते हैं। जो वीर है, जो ताकतवर है, जो शक्तिशाली है, वो इस धरती का उपभोग कर सकते हैं। लेकिन इसका मतलब आप उस मुहावरे से मत लेना कि जिसकी लाठी उसका उसकी भैंस, क्योंकि लाठी जिसकी उसकी भैंस का मतलब तो हो जाता है जो ताकतवर है, बाहुबली है, वो बेचारों को, जो गरीब है उन्हें दबा कर इस धरती पर अपना जो अपना शासन कर सकते हैं, धरती का उपभोग कर सकते हैं। ऐसा नहीं है। वीर अलग चीज होती है। वीर इस धरती का उपभोग कर सकते हैं, इसका मतलब वीर वो नहीं जो बहादुर हो, हिम्मत वाला हो, सिर्फ वीर वो होता है जो मातृभूमि के लिए लड़ता है। जो लोग मातृभूमि के लिए लड़े हैं, मातृभूमि के लिए अपना खून पसीना बहाया इस धरती के लिए, इस जमीन के लिए, वही इस जमीन पर अप, अपना शासन कर सकते हैं या रह सकते हैं। ये बिल्कुल सही बात है। जो इंसान या उसके कहीं भी जब से वो पैदा हुए, उसके जो पहले वाली पीढ़ियां उसके परिवार में ना ही किसी ने देश के लिए कुछ किया है और ना ही वो खुद कर रहा है, उन लोगों को इस धरती पर रहने का कोई हक नहीं है। जिन जो राजपूत है ये ज्यादातर यूं बोलते हैं क्योंकि राजपूत आप चाहे कहीं से भी हो, आप कोई भी हो, आपके परिवार में किसी न किसी ने इस देश के लिए त्याग किया है, तब ये राजपूतों में ज्यादा शब्द यूज होता है कि veer bhogya vasundhara की हाँ हम हमारे जो पुरखे थे, हमारे पूर्वज थे, उन्होंने देश के लिए त्याग किया है, बलिदान हुए देश के लिए, और उनके हम वंशज हैं और हमें ये धरती का उपभोग करने का पूरा हक है, या हम खुद अपने देश के लिए मर मिटने को तैयार हैं, इसलिए हमें इस धरती पर हमारा धरती का उपभोग करने का हमें हक है। जरूर नहीं हो राजपूत हो, किसी भी जाति का हो, आप किसी भी जाति से बिलोंग करते हो, अगर आपके अंदर मातृभूमि के लिए आप लड़ सकते हो, मर सकते हो, तो इस धरती का उपभोग करने का आपका हक है। अगर आप देश के लिए कुछ भी नहीं कर सकते, वक्त आने पर पड़ोसी देश के लिए नारे लगाते हो, हमारे देश को मुर्दाबाद कहते हो, उन्हें इस देश पे रहने का कोई हक नहीं है। veer bhogya vasundhara का यही मतलब होता है, वीर भोग्य यानी उपभोग कर सकते हैं और वसुंधरा यानी इस धरती का, यानी कि अगर आपने इस देश, इस देश के लिए आपके अंदर थोड़ा भी जज्बा है, इस देश के लिए मर मिटने की आपके अंदर ललक है कि ऐसा वक्त पड़ जाए, मान लो कल को ऐसा वक्त पड़ जाए सारे देश या आस पड़ोसी देश हमारे ऊपर हमला कर दे और हमारे फौजी पूरे ना पड़े और हमें देश के लिए लड़ने जाना पड़े, तो मन के अंदर संकोच नहीं होना रहे, मतलब कि यार मैं जाऊं या ना जाऊं, मैं मर गया तो। अगर ऐसी सोच आपके दिमाग में है तो आपको इस धरती का उपभोग करने का कोई हक नहीं है। यही मतलब है veer bhogya vasundhara का। सिर्फ इसे veer bhogya vasundhara को सुनते ही लोग सोचते हैं कि एक कट्टरपंथी दिमाग आ जाता है कि ये तो सिर्फ राजपूत है कट्टर, और ये सिर्फ कट्टर राजपूतों का शब्द है। नहीं, इस देश के लिए अगर मर मिटने का जज्बा आप में है तो ये आपके लिए भी है। तो आप लोग इसका मतलब समझ गए होंगे। इसलिए राजपूत सिर्फ इसे इसीलिए बोलते हैं क्योंकि राजपूतों के बारे में तो आप सब लोग जानते होंगे, जो दिल से रा-, इस देश का सम्मान करते हो राजपूतों का भी सम्मान करते होंगे, क्योंकि समय पड़ने पर उन्होंने देश के लिए अपना बलिदान दिया है, अपने खून से इस धरती को सींचा है। इसलिए राजपूतों के लिए ये शब्द एक बहुत बड़ा मंत्र के समान है कि veer bhogya vasundhara. तो आज आप लोग भी मेरे साथ सच्चे दिल से एक बार जरूर बोलेंगे, मैं तो नहीं देख रहा हूं लेकिन मुझे उम्मीद है आप दिल से जरूर बोलेंगे veer bhogya vasundhara. तो यही वीडियो था, उम्मीद है आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और जितना हो सके शेयर करें, क्योंकि कई ऐसे लोग हैं जिन्हें इस बारे की मैं पता नहीं है कि ये क्या है veer bhogya vasundhara, उन तक ये संदेश पहुंचना चाहिए, लोग इस बारे में जाने।
और आप लोग नए हो और आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जो वीडियो चल रहा है यहाँ लाल रंग से सब्सक्राइब लिखा हुआ है उसे दबा दे और उसके बाद जो bell icon यानी कि घंटी का चिन्ह आएगा उसे भी दबा दे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। और अगर आप लोगों ने मुझे अभी तक INSTAGRAM पर फॉलो नहीं किया है तो ये मेरी INSTAGRAM आईडी है, आप जाइए मुझे फॉलो कीजिए, वहाँ मैसेज कीजिए, बहुत अच्छे से बातें करेंगे। और अगर आपने FACEBOOK पर हमारा पेज फॉलो नहीं किया है तो जाइए उसे भी फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए, मैसेज कीजिए, कमेंट कीजिए। आपको अगर कोई नया टॉपिक चाहिए तो आप कहीं भी मुझे मैसेज में, FACEBOOK पे कमेंट्स में, यहाँ नीचे वीडियो के कमेंट में कहीं भी पूछ सकते हैं। मैं उसके बारे में वीडियो बनाने की जल्दी से जल्दी कोशिश करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय मां भवानी, जय राजपूताना, जय हिंद। पते की बात, एक कोशिश और कर, बैठ ना तू हार कर। तू है पुजारी कर्म का, थोड़ा तो इंतजार कर। विश्वास को दृढ़ बना, संकल्प को कृत बना। एक कोशिश और कर, बैठ ना तू हार कर। बाय।